Hi everyone, this is Anam, welcome to PhD Jobs and Admissions, आज का हमारा फूर्थ लेक्षिर होगान रिसर्च मेथरलोजी फो या अपकमिंग नाचेन बीजी यू गर्वाल उनिवर्सिटी फो या पीजी इंट्रेंस एग्जामिनेशन तो स्टूरिन जैसे के आप सभी को पता है कि यहां पर हम टाइपस आफ रिसर्च स्टडी कर रहे हैं और आज के सेशन में नेक्स टाइप ऑफ रिसर्च विजजी इस टॉपिक पर हम mcqs discuss करने जा रहे हैं तो आपको देख लेना चीज तरीके से सारे mcqs सारे mcqs में आपको detail में बताया है और उसे तरीके से इस टॉपिक से आपको examination में one or two questions आने के चांस है उसे के साथ जैसे के 8 अपरेल के दिन आपका examination है तो उसके लिए आपको अच्छी तरीके से preparation कर दी जाती है नहीं हम आपको इतना प्रिपेर कर बादेते के पैटलीस पासिंग मक्स तक मक्स कोर कर सको तो आपको जल्दी से नहीं करना है जल से जल हमें स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर वाट्साप के तरूप करना है या फिर आपको मेरे आप के तरूपी study material को एकसेस कर सकते हैं फिचले जादा टाइम बेस नहीं करते हैं अज के सेशन को हम स्टाट करते हैं जल्दी से बता दूं हमारे प्रोडक्स रेलेटर जैसे कि आप सबहु पता है पेपर 1 पटना उनिवर्सिटी के प्सजेंट्ञिंस एक्जामिनेशन के लिए जिस पर आपको बेस्ट ह होता है research methodology and journal aptitude ठीक है तो research methodology and journal aptitude यापका paper 1 पर बेस्ट होता है दोनों यूनिंस इन पर बेस्ट आपको mcqs पूछा जाता है 50 mcqs आपको paper 1 से पूछा जाएगा 400 marks तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो हम आपको video lectures provide करते हैं theory as well as in English ठीक है तो दोनों languages में हम आपको एक course provide करते हैं और हम आपको time to time guide करते रहते हैं कि आपको proper किस वे से study करना है और कितना time आपको हर एक topic पर spend करना है तो हम आपको अच्छी तरीके से throughout हमारे course हम आपको preparations करवाते हैं कि किस तरीके से आपको time to time सारे topics को read करना है हम आपको guide करते रहते हैं कि कौन सा step follow करना है ठीक है तो आपको just हमारे जो instructions होते हैं वो follow करना है और मैं आपको बता दू कि आपको हम passing guarantee देते हैं यानि हम आपको इतना prepare करवा देते हर एक students को कि आप at least passing marks तक marks score कर सको तो आप याद रखिएगा काफी कम time है आपके examination के लिए one month remaining है तो आपको screen पर जो number नजला आ रहा है उस number पर WhatsApp के तुर आपको हमें contact करना है या फिर आप हमारे app के तुर भी scores को access कर सकते हो आपको access करने के लिए link हमने आपको comment section as well as description box मों भी शेर कर रहा है तो आप वहां से भी आपके paper one के याई research method login general aptitude की course को आप purchase कर सकते हो तो चाहले जादा time waste नहीं करते हुए हम mcqs के तरफ बढ़ते है ठीक है so in this lecture we will look at mcqs on exploratory research so let's begin with the video first question that research is defined as research used to investigate a problem which is not clearly defined इस question में मैं find out करना है ऐसे कौन से research होती है जो किसी भी problem को examine और understand करने में help करती है जो के well defined नहीं होती है so हो research होती है exploratory research अब exploratory research होती क्या है हम यह example के तरू समझते है मान लो एक company है जो maggy sale करती है अब इस company ने यह देखा कि maggy के sales में कुछ months में profit में decrease हुआ है तो यह मान लो यह profit हो आपका यह हो गया month अब company ने यह देखा कि यह कुछ month में maggy के sales में profit हुआ है लेकिन suddenly profit में decrease होने लगा और फिर से profit increase होने लगा तो यह जो particular month है इस particular month में maggy के sales में decrease हुई मिंस profit नहीं हुआ उस particular month में तो researcher इस study को इस problem को solve करने के लिए exploratory research की help लेगा कि इस particular month में maggy के sales में क्यों decrease हुई क्या factors हो सकते हैं जैसे quality, storage, manufacturing यह सारे factors हो सकते हैं कि maggy के sales को यह सारे factors ने profit में decrease किया होगा तो इस type की problem को जो कि well defined नहीं होती है उस type की problem को understand करने में, examine करने में research और exploratory research का help लेकर उस problem को understand करेंगे और examine करेंगे then यहापर आपको option B given है applied research, applied research क्या होती है जिसमें आपको specific और practical problem को solve करते हो इसमें आपको problem को understand ने करते हो, examine ने करते हो, that's why आपको option B incorrect हो जाएगा then option C historical, historical research क्या होती है जिसे name में meaning है history, history में हम क्या पढ़ते हैं जिसे past events के बारे में हम study करते हैं so वैसे ही historical research में हम past events के बारे में study करते हैं जैसे Indian history और world history so historical research में भी हम किसी भी problem को examine ने करते हैं, understand करने की कोशिश नहीं करते हैं that's why आपको option C भी incorrect हो जाएगा then here this is the definition of exploratory research so here option A is the right answer the major emphasis in exploratory research is on this question में हमें find out करना है कि exploratory research किस चीज़ पर जादा focus करता है और emphasis means priority, focus, okay this exploratory research किस चीज़ को जादा importance देता है यह हमें find out करना है अब हम पहले options देखेंगे पहले हम options C देखेंगे determining cause and effect relationships so cause and effect relationships को आप experimental research में determine करते हो not in exploratory research so experimental research में आप cause and effect relationship find out करते है between the variables जो कि होते हैं independent variable and dependent variable आप independent variable का क्या effect हो रहा है dependent variable पर यह आप experimental research में find out करते हो और इस experimental research की बारे में हमने previous lecture में सारी detail में मैंने आपको experimental research की बारे में बताया है आपको वीडियो देख सकते हो so experimental research में हम independent and dependent variable के बीच का cause and effect relationship find out करते है not in exploratory research that's why आपको option C incorrect हो जाएगा then option B solving a specific problem किसी भी specific problem को हम applied research में solve करते है not in exploratory research अगर आप कोई problem को solve कर रहे हो जो कि specific problem है that means वो problem पहले से defined होगी well defined होगी वो problem तभी तो आप उस problem को solve करते हो applied research में but exploratory research में ऐसी problem जो well defined नहीं होती आप पहले इसको examine करते हो understand करने की खोशश करते हो but applied research में ऐसी problem जो well defined होती है आप उसका solution find out करते हैं आप उसको solve करते हो so यहाँ पर आपका option भी incorrect हो जाएगा then option A getting new insights about a problem so yes यहाँ पर आपका option नहीं करेक्ट हो जाएगा this is related with exploratory research exploratory research में आप किसी भी problem को understand करते हो उसको और deep में जाने की कोशिश करते हो उसको examine करते हो अब मान लो आपके पास एक problem है जो के हमारे पास एक problem थी COVID-19 virus यह virus एक problem था जब यह virus new आया था so research ने पहले इस problem को examine करा अब कैसे examine करा होगा research ने इस problem को कि जो जो person इस virus से affected थे उनका interview लिया होगा कि उनकी body उस time पर कैसे behave करे थी उनमें कौन-कौन से symptoms पाए गए so यह सारे interviews के थूँ वो research उनसे data लेंगे उस problem को examine करेंगे understand करने की कोशिश करेंगे जो कि well defined नहीं होती है अब जबी भी हमारे पास कोई problem आती है पहले आप उस problem को पहले understand करोंगे examine करोंगे पहले उसको जानोगे कि वो problem है क्या तभी उसके against कुछ action ले पाऊगे अगर आपने understand कर लिया problem तो उसके against आप कुछ new knowledge लेते हो पर उस knowledge का applied करके आप applied research में उस problem को solve करते हो अब कोई भी problem है तो आप उसको पहले examine करोंगे understand करोंगे तो यह आप exploratory research में करते हो और exploratory research इसी चीज़ पर focus करते है that's why here correct option is option A getting new insights about a problem next question all the following are the part of an exploratory research strategy except this question में में find out करना है कि ऐसा कौन सो option है जिसमें हमें exploratory research का part और method given नहीं है so अब हम options देखते है पहले हम option A देखेंगे interviewing and employee interviewing, employee means employee के साथ interview जैसे मानलो for example एक company है और उस company ने देखा कि आप उनके जो product sale हो रहे है उस product में कुछ decrease हो रहे है product जादा sale नहीं हो रहे profit में decrease हो रहे है so उस company के manager क्या करेंगे अपने workers, laborers के साथ interview perform करकर यह जानेगे कि यह problem हो क्यों रही है उस problem को understand करने के कोशिश करेंगे कि जो product थे वो product proper sale क्यों नहीं हो रहा है so यहाँ पर interviewing and employee this is the part of an exploratory research so यहाँ पर आपका option ही correct हो जाएगा then option B experts interview so experts interview again this is the part of an exploratory research this is the method of exploratory research exploratory research में आप किसी भी problem जो भी problem हो जो भी topic है आपका उसके against आप कोई expert से interviews ले सकते हो और उस problem को और deep में जान सकते हो जिसे मान लो hard disease है कोई so आप क्या करोगे hard disease के specialist से आप interview लेँगे उसके experts से interviews लेँगे आप यह देखो के hard disease होती क्यों है कि blood level में कुछ कमी आ जाती है कि blood pressure कैसा होना चाहिए cholesterol level कैसा होना चाहिए कि कैसे maintain करें यह सारे so hard disease यह एक problem है उस problem के expert से आपने interview लिया और उस interviews के थुरू आपने उस problem को understand करा और examine करा so यह पर expert interview this is the part of an exploratory research so यह अपर आपको option B भी correct हो जाएगा then option C interviewers with those involved the problem so यह पर option C में हमें यह बता है कि आप उनसे interview लोगे जो खुद problem में involved है so this is again this is the part of an exploratory research अब जैसे मान लो कोई disease है अब हम यह disease ले ले लेते हैं covid ok covid disease है अब कोई person है जो covid disease में involved है और आपको covid disease के बारे में कुछ पता ही नहीं यह पहले so आप क्या करोगे उस person से interview लोगे कि आपकी body उस time पर कैसे behave कर रहे थी आपको कौन-कौन से symptoms हुए थे उस time पर जब आपको covid disease हुई थी आपको क्या हो रहा था आपको क्या फीवर था sneezing हो रहा था coughing हो रहा था so आप यह सारे चीज़े उस person से पुछोगे जो खुद उस problem में involved था so आप जो ऐसा person जो उस खुद problem में involved है उससे भी आप interview लोगे और उस problem को understand करने के कोशिश करोगे so again here option C is also a part of an exploratory research then यहापर आपको option D given है experiments experiments this is not the part of or this is not the method of an exploratory research because experimental research में और experiments में आप experiment जब perform करते हो कि जब आपको कोई चीज़ पर test करना होता है आप exploratory research में कोई चीज़ को test नहीं करते हो आप बलके उस चीज़ को जानने की कोशिश करता है आप उस चीज़ को understand करने की कोशिश करते हो that's why आपको option D incorrect हो जाएगा और option D this is not the part or not the method of an exploratory research और हमें भी इस question में यही पुचा गया है that's why आपको आपको correct option हो जाएगा option D experiments next Indigo Airlines has experienced a continuing and unexplained decline in the number of tickets sold on its major routes from Mohamed to Delhi you have been asked to give a report on the problem and to outline alternative courses of action for the airline to check how would you start इस question में हमें एक example given है के एक Indigo Airline है जो Bombay से Delhi का route follow कर रही है so इस Indigo Airline ने यह देखा कि उनके जो ticket sold हो रहे थे वो ticket sold होना decreed हो गया है means ticket जो sell हो रहे थे वो ticket sell नहीं हो रहे means ticket sell नहीं हो रहे means यहाँ पर profit decrease हो रहा है इस airline का अब यह problem आ गई इस problem को आप कैसे solve करोगे और उस problem को solve करने के लिए आप first step क्या follow कर रहे है उस problem को solve करने के लिए अब उस problem को कैसे start करोगे means उस problem को first step क्या होगा हमें यह find out करना है इस question में अब जैसा हमने first question solve किया था जिसमें हमने देखा था कि Maggie थी Maggie की sell में decrease हो रहा था particular month में उसी same type का ये भी question है अब जैसे यहाँ पर देख लो आप कि ये airline से उस airline ने अपने ticket के जो ticket sell हो रहे थे उस particular month में कुछ month में continuous decrease होने लगे ये particular month में जो ticket के sales है वो sales नहीं हो रहा था इस airline को क्या वज़े हो सकती है ये problem क्यों हो रही है problem को पहले research understand करेंगे और इस problem को जो airlines के manager है वो understand करेंगे कि इस problem में क्या ऐसा हो गया इस problem यह problem है इस particular month में क्यों decrease हुआ क्या हो सकता है कि ticket के phone increase हो गए होगे उनकी service अच्छी नहीं होगी ऐसे कुछ problems हो सकते हैं जिसके वज़े से इनके ticket sell नहीं हो रहे है तो remember अब यह problem है अब किसी भी problem को solve करने से पहले आप क्या करोगे उसको understand करने की कोशिश करोगे कि ऐसे कौन से वज़े हो सकती है जिसके वज़े से यह particular airline के जो ticket है वो sell नहीं हो रहे थे उनके ticket sell होने में जो profit हो रहा था वो decrease होने लगा जब भी आप किसी भी problem को solve करते हो in the first step you understand the problem you examine the problem आप examine करते हो उस problem को और जानने के कोशिश करते हो कि वो problem किस वज़े से हो रही है so remember in exploratory research exploratory research में हम किसी भी problem को understand करते है उस problem को examine करते है so here option C is the right answer then यह आपको option B given है applied research applied research में आप जो problem already होती है जो कि well defined होती है उस problem को आप solution find out करते हो ना कि उस problem को understand करने की कोशिश करते हो that's why आपको option B incorrect हो जाएगा then option A descriptive research descriptive research क्या होती है descriptive research ऐसे research होती है जिसमें आप जो भी phenomena होता है उस phenomena को as it is described करते हो बलके इस descriptive research में आप कोई problem को examine नहीं करते हो कोई problem को understand नहीं करते हो बलके उस phenomena को as it is described करते हो so that's why आपको option A भी incorrect हो जाएगा so here correct option is option C exploratory research next the objective of dash is the development of hypothesis rather than their testing इस question में मैं find out करना ऐसे कौन से research होती है जिसका aim और goal ये होता है कि कि कोई hypothesis को develop करे ना कि इस hypothesis को test करें so आपके लिए hypothesis इस question में new word है so आपको पता आना चाहिए hypothesis होता क्या है so hypothesis एक tentative statement होता है और you can say एक temporary statement होता है tentative means temporary तो hypothesis एक temporary statement होता है जो researcher के assumptions और guesses पर based होता है जैसे हम कभी कभी guess कर लेते हैं कि अगर ऐसा हम करते तो ऐसा हो सकता है उसी तरीके सा hypothesis भी होता है कि अगर मैं ऐसा करूँ तो ऐसा हो सकता है so researcher कभी कभार अपने assumptions पर based hypothesis देते है एक statement देते हो और उसी statement को अपने research में टेस्ट करते है अब मानलों यह आप पर researcher ने statement दिया कि कोविड है कोविड के against यह जो vaccine है यह vaccine कोविड को क्यूर कर सकती है research ने यह ने कहा कि यह vaccine लेने से आपको कोविड नहीं होगा यह vaccine से कोविड क्यूर होई जाएगा ऐसा ने कहा है हो सकता है कि यह vaccine लेने से आपका कोविड क्यूर हो सकता है so यह hypothesis हो गया अब हमें इस question में find out करना कि कौन सी research का aim होता है कि hypothesis develop करे ना कि उस hypothesis को test करे सो वो होती है आपकी Exploratory Research Exploratory Research में आप Hypothesis Develop करते हो उस Hypothesis को आप Test नहीं करते हो बलके आप Exploratory research में उस Problem को तो Understand करने की कोशिश करते हो फ्रम हो कैसे रही है वो Problem क्यों हुई है उसको एक्जामीन करने की कोशिश करते हो आप कोई Test नहीं करते हो इसलिए hypothesis testing नहीं करते हो, आप exploratory research में बलके hypothesis develop करते हो, that's why आपर आपका option A correct हो जाएगा, then option B applied research, applied research, applied research में आप कोई problem को solve करते हो, solution find out करते हो, that means आपर आप test करोगे, उस solution को find करोगे, so applied research में आप hypothesis को test करते हो, rather than hypothesis development, that's why आपर आपका option B incorrect हो जाएगा, then here correct option is option A exploratory research so remember this is very important exam में इस type के question आते हैं कि आप किस research में hypothesis develop करते हो और उस hypothesis को test नहीं करते हो so वो हो जाएगी आपकी exploratory research and for this question option is the right answer next the type of research conducted by marketers to gain an insight about a problem is इस question में मैं find out करना है जिसे कौन सी type of research study होती है जिसका ज़ादा तर use business man करते है अब business में कौन सी type की research ज़ाधा use होती है वो थी आपकी exploratory research study अब exploratory study क्या होती है अब मालो कोई business है अब business में कभी कबर loss भी होता है जरूर नहीं है आपको बस profit मिले so loss भी होता है जो जैसे loss हो रहा है, मिन्स कोई product ज़ाधा sell नहीं हो रहे हैं, आप product ज़ाधा sell नहीं हो रहे हैं, आपको business कर रहे हैं, आपको profit चाहिए, आपको profit नहीं आ रहा है, मिन्स यहापर आपकी profit loss हो रहा है profit में, आप यहापर आपके लिए एक problem हो जाती है, businessman के लिए problem हो जाती है, बिजनेस्मेन इस problem को understand करते हैं, इस problem को examine करते हैं, इस problem को understand करने के लिए और इस problem को examine करने के लिए बिजनेस्मेन exploratory studies का use करते हैं, So exploratory studies का help से, researcher और you can say businessman ये देखते हैं कि वो problem क्यों आ रही है, product की क्या वज़े हैं कि product sell नहीं हो रहे हैं, इस quality में कोई effect आ रहा है, कौन साइसे factors है, जो manufacturing में कोई effect आ रहा है, कुछ problem आ रही है, so ये देखने के लिए businessman और researcher exploratory study का use करते हैं, So remember, exploratory study business में ज़्यादा use करे जाती है, then आपर आपका option B given is descriptive study, descriptive study क्या होती है, एक phenomenon होता है, आपको उसको as it is described करना होता है, आप descriptive research में आप किसी भी problem को understand नहीं करते हो, नहीं examine करते हो, that's why आपर आपका option B incorrect हो जाएगा, then option C, experimental study, experimental study क्या होती है, जिसमें आप cause and effect relationship find out करते हो, between independent variable and dependent variable, So आप experimental study में independent variable का क्या affect होड़ा है, dependent variable पर आप यह दिखते हो, नहीं के experimental study में आप किसी problem को examine करते हो, नहीं understand करते हो, So यह आपर आपका option C भी incorrect हो जाएगा, So here correct option is, option A, exploratory study, next question, One of the quickest and most economical ways to discover hypothesis is through, इस question में में find out करना है, ऐसा कौन सा method होता है, जो fastest होता है और cheapest होता है, hypothesis को discover करने के लिए, So अब हम options देखेंगे, option A, sample survey, sample survey क्या होता है, sample means, आप लोगों को collect करते हो, population में से कुछ लोगों को collect करते हो, और वो आपका sample बन जाता है, अब samples के थूँआप response जानते हो, लोगों का response क्या हो रहा है, क्या होगा लोगों का response, So sample में एक एक लोगों के पास आप जाओगे, उनसे उनका response लोगे, So यह एक time taken process हो गया, So time taken process है, यह fastest नहीं है, That's why यहाँ पर आपका option लिए incorrect हो जाएगा, Then option B, the use of a panel, So panel क्याता है, जिसमें researcher 4 और 5 community और you can say, experts के group को, experts को invite करते हैं, अब पहले आप कोई लोगों को invite करोगे, फिर वो आएंगे, फिर आप 4-5 लोगों का opinion जानोगे, So यह भी time taken process ही हो गया, So option B, hypothesis को discover नहीं कर सकते, बिकर्स यह cheapest और fastest method नहीं है, Then option C, an experience survey, So यह आपर survey word आ रहा है, So remember, जब भी survey word आता है, That means it is time taken process, Because आप लोगों के उनका response जानते हो, So response जानने में एक एक लोगों से, सब लोगों का response अलग अलग होता है, So अलग अलग लोगों से उनका response जानना, So service के तुरू time लगता है, So it is again time taken process, That's why आपर आपको option C भी incorrect हो जाएगा, Then option D, literature search, Literature search क्या होता है, Literature means जो journal, articles, papers में, जो भी researcher ने research की होती है, So वो पुराने information उस particular topic पर, जो भी पुरानी research की गई होंगी, सारी information present होती है, आप उस information को refer करते हो, और उस information के basis पर, आप hypothesis discover करते हैं, So literature search, क्योंकि यह आप खुदी करते हो, इसलिए fastest, और you can say cheapest method होता है, hypothesis को discover करने के लिए, और develop करने के लिए, That's why आपका correct option हो जाएगा, option D, a literature search, Next question, Which of the following research is conducted, as the first step in determining appropriate action, इस question में मैं find out करना है, कि अगर आप किसी problem के against action लेते हो, इस problem को solve करते हो, So first step अब क्या perform करते हो, So remember, अगर आपके पास एक कोई problem है, मानला आपके पास एक problem है, उस problem को आपको solve करना है, अब आपको पहले पता होना चाहिए न, वो problem है क्या exactly, उस problem को आपको पहले examine करना चाहिए, आपको उस problem को understand करना चाहिए, आपको पता होना चाहिए वो क्या problem क्या हो रही है, उस problem आई कैसे, इस प्रॉबलम को बीप में पहले अंडस्टैन्ड करोंगे अगर आपको प्रॉबलम समझ में आएगी एक बार तभी तो आप उसको सॉल्फ कर पाऊगे तो येस वह रिसर्च होती है आपकी एकस्प्लोरेटरी रिसर्च exploratory research में आप क्या करते हो पहले problem को understand करते हो और इस problem को examine करते हो अगर आप किसी problem को solve करते हो अगर किसी भी problem को हमें solve करना है तो पहले आपको problem पता कि आपको पता होना चाहिए इस problem के बारे में कुछ information वहना चाहिए अपको understanding होना चाहिए इस problem के बारे में तब ही तो आप उस problem को solve कर पाऊगे So, exploratory research का exploratory research में जैसे किसी भी problem को हमको solve करने से पहले इस problem को understand करना पड़ता है इस problem को examine करना पड़ता है इसी तरीके से exploratory research में हम कोई problem को understand करते हैं और examine करते हैं यह पर आपको option डी करेक्ट हो जाएगा यह पर आपको option C कि वेने applied research applied research में आप problem को solve करते हो पहले exploratory research में आप problem को examine कर लेते हो उस problem को understand कर लेते हो अब examine understand करने के पाद उस problem के अगेंस आप कुछ information gain करोंगे जो कि आप fundamental research में करते हो अब fundamental research में जो भी आपके पास information मिल जाती है आपको उस information को use करकर आप applied research में उस problem को solve करते हो so applied research में आप directly problem को solve करोगे जो भी अपने fundamental research में theory बनाएंगे उस theory उस concept को use करकर so यह पर applied research में आप problem को first step नहीं होता है क्योंकि first step में आपको problem को understand करना होता है that's why आपको option C incorrect हो जाएगा then option B historical research historical research में आप past events के बारे में study करते हैं जैसे history history जो आपका subject होता है so history में भी आप past event के बारे में study करते हो वैसे ही आपकी historical research है जो already events हो चुके होते हैं उसके बारे में और study करते हो कि उसका application क्या हो सकता है present में इसलिए आप historical research perform करते हो बस historical research में आप कोई problem का examine ने करते हो और किसी problem को solve करने का यह first step नहीं होता है that's why option B here incorrect then option A experimental research experimental research में आप cause and effect relationship find out करते between the variables के एक variables का दूसरे variable पर क्या effect हो रहा है again experimental research में आप कोई problem को नहीं solve करते हो नहीं इस problem को examine करते हो नहीं understand करते हो that's why आपर आपको option A भी incorrect हो जाएगा so here correct option is option D exploratory research moving on to the next question which of the following is true about exploratory research इस question में में find out करने के exploratory research के बारे में हमें कौन से option में सही information given है so अब हम option A देखेंगे it is unstructured so yes यहापर आपको option A correct हो जाएगा because exploratory research unstructured होती है so exploratory research में जिसा हमें पता है exploratory research में किसी भी problem को understand करने के कोशिश करते हो examine करते हो और उस particular area को explore करते है अगर आपको कोई चीज के बारे में understanding gain करने होती है so आप कोई steps और कोई structure follow नहीं करते है बलकि आप zigzag manner में आप किसी भी तरीके से आप यह चाहोगे कि बस मुझे इस problem कहां से आई है बस इस problem के बारे में मुझे कुछ understanding हो जाए so exploratory research unstructure होती है then यहाँ पर आपको option be given है helps researcher in early stages of discovering the cause of a problem so यहाँ पर आपके लिए early stages जो word given है यही आपके लिए keyword है so आप अगर exam में भी ऐसे type to question solve करते है so आपको एकाद word देखकर यह आपको guess लग जाना जीए कि हाँ यह option correct होता है आपको ऐसे कुछ words याद रखने early stages जैसे हमने देखा था exploratory research हम starting में करते है अगर कोई problem है उस problem को पहले आप understand करोगे उस problem को examine करोगे अगर उस problem आपको समझ में आ गई अगर कोई problem आपको समझ में आ गई तभी तो आप उसको solve कर पाऊगे सो किसी भी problem को solve करने के लिए आपको पहले उस problem को समझना जरूरी है उस problem का आपको understanding होने चाहिए इस problem के बारे में तरुछ आप उस problem को solve कर पाऊगे सो exploratory research होती है यह हमें help करती है early stages में जो भी problem है उसके अगेंज कुछ understanding गेंग करवाती है और कोई हम examine कर सकते उस problem को और देन उसके बाद हम उस problem को solve करते है सो यह पर आपका option B भी correct हो जागे it is also correct about exploratory research so your correct option is option C both A and B are the right options about exploratory research next the purpose of this research is to gain background information to define the terms to clarify the problems and to develop hypothesis the above statement is related to which among the following types of research इस question में में find out करना है जो हमें यह statement given है यह statement किस research study से related है अब statement हमें क्या given है statement में यह given है इसी कौन से research का purpose होता है इसने हमें background information जो भी background उस particular problem की जो भी background information होगी वो हमें मिलती है हम उस problem को define करते है उस problem को और clarify करते है और वो research में हम hypothesis भी develop करते है so वो research होती है आपकी exploratory research exploratory research में आपकी problem है उस problem का background information लेते हैं अब एक problem है जिसे हमारे पास एक बहुत बड़ी problem थी इस problem के अगेंस पहले गेंड करियोंगी इस problem को define कर रहा होगा यह problem है क्या इस problem को clarify क्या होगा कि यह problem कैसे आई क्या है यह problem किस वजह से इस problem को understand क्या होगा examine क्या होगा then exploratory research में research of hypothesis भी develop करते हैं so research से यह भी कह सकते हैं कि इस virus को particular vaccine किल कर सकती है so ऐसे type के hypothesis भी develop कर सकते हैं exploratory research में आपको यह points याद रखना है exploratory research में आप उस particular problem के बारे में background information गेंड करते हो उस problem को define करते हो उस problem को clarify करते हो और आप hypothesis भी develop करते हो then यह आपर आपका option A correct हो जाएगा exploratory study then option B given है descriptive study descriptive study में आप as it is कोई phenomena को describe करते हो यह आपर आप कोई background information नहीं इस problem को define करते हो नहीं clarify करते हो that's why आपर आपका option B incorrect हो जाएगा then option C experimental study experimental study में तो आप cause and effect relationship find out करते हो नहीं आप उस problem को clarify करते हो नहीं define करते हो that's why आपर आपका option C भी incorrect हो जाएगा so here correct option is option A exploratory study so students I hope the concept of exploratory study is clear to everyone and thank you for watching this video see you tomorrow with another video